आज ज़सी डिसकस करांगे variation of phase difference between the displacement and the driving force with the driving force frequency so असी phase difference जड़ा सी अलड़ी पहले कल्कुट किता सी जिन्नों सी 5 देना दिनोट किता सी गा basically 5 तो भी जादा है गायो क्योंकि it was like minus 5 minus 5 by 2 इसी गा साथ डिकोल 8 और 10 दे लिखे ही होया तो अ जेड़ा सीगा एफ डिफरेंस सीगा between the x and the f f सीगा साड़े कोल जी में अगर हो कॉस वाली टाओमा तो कॉस जी एसी लेलनने है f not कॉस ओफ ओमेगा टी सीगा एसाड़े कोल सीगा कॉस ओफ ओमेगा टी माइनस 5 माइनस 5 जेड़ा जेड़ा जीगा ओ आंदा सिगा एसी लैग हुंदा सिगा डिस पेस्मेंट चेडिया हो पिछे रहा जांदी है ट्राइविंग फोर्स चेडिया हो इन्हें फेस जिनाल अग्गे चारी हुंदी है तो हुंद ऐसी थिक कॉस वाला ही फंक्शन लिया हुए है एत्थ ऐसी साइन भी ला सकते हैं ऐ उसी कॉस लेताल है कि छलो इसीजेडावा हो जाएगा तो फोर कॉर्सपोंडिंग दिस कॉस में साइन फंक्शन और साइन तो जेडावा छिछ विच जेडावा विच अनुछ मेंटा कन्वर्ड किता है हुंद अर्लियर ऑल्सू अन्ड यू प्लस ओमेगा म माइनेस स्पाय प्राइब यह जड़ा इस तारा तो दी ब्रैकेट दे विच्छे इस पूरे दा स्क्वेर ते फिर एदा अंडरूट और एथी है गा ता डिकोल टैन फाइब आवा ओधी वैल्यू जड़ी है क्योंकि एथे फाइस ही गा तो टैन फाइब वैल्यू जड़ी है ओंदी है ड्राइविंग पॉर्स नाल इनने जड़ावा फाइट हों तो क्योंकि जड़ा फाइए देखते पर फाइवा ओमेगा दे उपर डिपेंड का रहे है तो एदा मतलब जड़ा फेस डिफ्रेंस है बिट्वीन दा डिस्प्लेस्मेंट और ड्राइविंग पॉर्स क्योंकि ओ प्लस पाइब ड्राइविंग गारे फ फाइविंग फाइविंग दो जीड़ा फाइव देपेंड का रहे है और फाइविंटरन ओमेगा देफ्रेंड का होगे जित उसी 3 cases जड़े ने उसी लहोगे सब तो पहले थे असी ले लिए कि जदो omega जड़ा है वो बहुत बहुत ज़ाधा small है तो अगर omega small है तो मतलब omega जड़ावा वो 0 ने उप्रोच का रहे है बहुत ही ज़ाधा cut है ठीक है तो मैं एथ एक expression जड़ावा वो लेख लनी है tan phi is equal to omega m minus s by omega divided by r हुन देखो omega term जड़ी है ए ताँ 0 दे कोल कोल है तो a जड़ी value है एक इन्नी हो ज़ुगी बहुत चोटी हो ज़ुगी around 0 point something कुछ भी हो गया मतलब 0 दे कोल कोल ए value है बट एथी omega नीचे है s by omega है denominator चाहे ताँ जड़ो इत्थी omega 0 न अप्रोच करूँगा था ए जड़ी term में s by omega एक बहुत ज़ादा बड़ी हो जाएगी it would approach to infinity बट क्योंकि minus लग गया हो था ए minus infinity नो जड़ी है ओ अप्रोच करेगी तो यह दा मतलब tan 5 दी value सड़ीकुल होगी minus infinity और tan 5 minus infinity कदों होंदा है जदों 5 दी value हो जाएगी minus pi by 2 चीक है तो this is the value of 5 असी basically निकालनी है थीटा दी value थीटा सड़ीकुल की है गावा minus pi by 2 plus pi चीक है तो 5 दी value जड़ी है और से फिल कर दिये और से फिल कर दिती minus pi by 2 तो pi by 2 ना pi by 2 cancel हो गया मतलब ultimately 0 हो गया तो उस time ते जदों omega बहुत ज़ादा small है ता displacement ते driving force जड़े दोनों in phase होंगे so the next thing is when the driving frequency is given by omega is equal to sm under root s by m यह सी ले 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 यह सी natural frequency जड़ी हो ले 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 तो जदों a value है तो उसी यह दे देखो tan 5 दी जवससी omega जगाते under root s by m फिल करी जाना है omega दी जगाते under root s by m एत्थे भी omega है ता एत्थे भी under root s by m by r यह जड़ा normal जड़ा by r यह इतने ही देगा तो इन्नों पुद्धकरा उट रговी जड़ा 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 सी बास माइन कि ओशन देखो से ले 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 जगा फिल के मैं थी जरो हों so it means at natural frequency omega is equal to under root s by m at resonance the displacement will lag behind the driving force so in this way the displacement will lag behind the driving force so driving force रडिया ओगे चल जाओगी displacement पिछे रह जाओगी pi by 2 angle देना हुन सी ले लेया पहले ऐसी small वाला केस लेया सी हुन सी large वाला केस रह रहा है कि जदो driving force बहुत जदा large है चीक है तो large है इदा मतलब omega infinity हो गया तो infinity जदो omega हो गया तो तुसी यह थे देख सकते हो फिर यह वली जड़ी term है गी है यह dominate करेगी यह वली जड़ी term है जड़ी term है यह 0 दे equal आ जाएगी चीक है तो एत्थों असी कार सकते हैं बीचे टैन फाइया ओ प्लस infinity है चीक है तो 105 जदों तो अड़ा प्लस इंफिनिटी है और कदो होंदा है जो फाइदी वैल्यू पाइबाइटू होवे तो जो तसी फाइदी वैल्यू पाइबाइटू है फिल करोगे ता अटेकोल आ जाओगा माइनस पाइ तो एथा मतलब डिस्पेस्मेंट जेडी हो पाइदी नाल जेडी हो पिछे रहेगी तूर्च एख देख सकते तो इस चीज कीड़ावा और इंक्रीश और चीड़ावस तो टिटा जड़ावा तो पिल्कुल नाल नाली चल लेगा इंखे दोनो इनफेज ने जदो एदी वैल्यू अंडरूट S by M होगी ओदो एदी वैल्यू तो जदो एदी वैल्यू जड़िया बहुत जदा लार्ज है तो अगेन अप्रोच कर दिया था फिर पाय तक प्रोच जड़िया ओधी तो इस तरीके नाल जड़ा एदी रिलेशन्शिप है गाए इह इस तरीके रिलेशन्शिप देख रहे है यां कि फेज एंगल ओमेगा देदा बिकाओ अल्री असी एथ़ फेंगल निकाल लिया है माइनस पाय बाय टू जीरो और पाय बाय टू छीर है तो जड़े तह देख दे हैं जड़ों मेगा दी वैल्यू काटता ता माइनस पाय जदों intermediate है सी लेली सी ओमेगा दी वैल्यू नेक्सरोल फ्रिक्वेंसे दे इक्वाल अंडरू टैस्ट बाई ओमेगा ता ओधों थीटा दी फाई दी वैल्यू जीरो सीगी साधेकोल यह जीरो लाइन है और जदों मेगा दी वैल्यू बहुत जादा लार्ज है ओधों साधेको पाई दी वैल्यू आंदी है पाई बाई टू यानिके 90 डिग्री तो एजडी विरियेशन है तो डिशो किती हुए है फॉर दिफ्रेंट आर्स तो इते ले यह जडिया चेंज हो जान दी है जदों आरवन दी वैल्यू वाद्ध है तो जडिया स्लाइटली शाप होनी शुर होगी ता स्ट्रेट नेचर जडाय ओधा दिखाई दोंगा